हेलो my friend, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज हम बना रहे हैं मावा की jalebi. तो इस jalebi को आज हम बिना मावा की बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, आप लोग देख सकते हैं वीडियो में। इस तरह से jalebi बनाएंगे तो बिना मावा के ही हमारी बहुत ही टेस्टी jalebi बनकर तैयार होगी। तो हम सबसे पहले यहाँ पर चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी चीनी डाली है। जितनी हमने चीनी ली है उससे हम यहाँ पर डबल पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाला है। अब यहाँ पर फ्लेवर के लिए दो इलायची डाल दी है। अब हम चाशनी को उबलने के लिए रखेंगे। अब इसकी चाशनी ना तो हम एक तार वाली बनाएंगे ना ही दो तार वाली बनाएंगे, बस इस चीनी को हम मेल्ट करेंगे। तो इसको हम चलाते हुए अच्छे से उबाल लेंगे दो तीन मिनट। देखिए इसमें उबाल आ चुका है। इसको हम दो मिनट और उबालेंगे। आप लोगों को मेरी यह jalebi की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चाशनी हमारी बन चुकी है। तो चलिए हम आटे को भूंज लेते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई में मैंने आटा डाल दिया है। अब इसको हम भूंजेंगे। तो यहाँ पर मैंने ना कोई तेल डाला है ना ही कोई घी डाला है, इसको हम ऐसे ही भूंजेंगे। बहुत ही अच्छी jalebi बनकर तैयार होती हैं। बिना मावा के ही मावा जैसी jalebi बनकर तैयार होती हैं। बहुत ही जूसी और बहुत ही फूली फूली और बहुत ही स्पंजी हमारी jalebi बनकर तैयार होगी। आटा हमारा बहुत अच्छे से सिक चुका है। इसको मैंने प्लेट में निकाल लिया है। इस तरह से बड़ी सी थाली में निकालिए जिससे आटा गूँथने में आसानी होगी। यहाँ पर हम दूध डालकर आटे को गूँथेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी दूध लिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं वीडियो में। यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा दूध डालकर आटा लगाएंगे। तो आटा हमारा लग चुका है। देखिए यहाँ पर मैंने अच्छा सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार किया है। इतना आटा लगाने में यहाँ पर मैं लगभग मुझे चार या पाँच चम्मच दूध इस्तेमाल हुआ है। तो कढ़ाई मैंने रख दी है तेल गरम होने के लिए। तो हाथ को हम चिकना करेंगे तेल लगा के। अब हम इसकी लोई निकालेंगे। बहुत ही अलग तरीके से आज हम jalebi बनाकर आप लोगों को दिखा रहे हैं। जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, फिर मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आप लोगों की jalebi कैसी बनी है। ना यहाँ पर मैंने कोई मिल्क पाउडर डाला है ना ही मावा डाला है। इस तरह से इसकी लोई है जो निकाल लेते हैं। तो लोई मैंने निकाल ली है। तो लोइयों को हम साइड में रखेंगे। अब इस तरह से इसको हम लंबा लंबा रोल जैसा बनाएंगे।
इस तरह से देखिए, जैसे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ उसी तरह से आप लोग भी इस तरह jalebi बनाइए। इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छी jalebi बनकर तैयार होती हैं। जब भी आपका मीठा खाने का मन हो तो आप इस तरह से jalebi बनाकर खाइए और सभी को खिलाइए। तो देखिए, इसको मैंने इस तरह से घुमाते हुए jalebi का शेप इसको दे दिया है। तो इसी तरह से और भी jalebi बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है। इस jalebi को कोई भी बनाकर तैयार कर सकता है, बड़े बच्चे सभी बना सकते हैं। इस तरह से हम जलेबियों को बनाकर तैयार कर लेते हैं। आप लोगों को मेरी यह recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। तो यहाँ पर हमारी लगभग सात jalebi बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो अब कढ़ाई में जितनी jalebi आ जाए एक बार में हम उतनी डाल देंगे। बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल और नया तरीका है jalebi बनाने का यह। तो इनको हम लो फ्लेम पर ही बहुत ही अच्छे से फ्राई करेंगे। इनको हम पलट देंगे। देखिए इनका कलर बहुत ही अच्छा आया है। जैसे मार्केट में मिलती हैं हलवाई वाले आप लोगों को jalebi देते हैं, उसी तरह से jalebi आज हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। इनको हम गर्मा गर्म ही चाशनी में डालेंगे। चाशनी में डालेंगे तो देखिए यह तैर रही हैं। इससे पता चलता है कि jalebi बहुत ही हल्की बनी है, बहुत ही अच्छे से सिक चुकी हैं। तो चलिए हम दूसरा बैच भी इसी तरह से इनको फ्राई करके निकाल लेते हैं। जितनी यह देखने में अच्छी लग रही हैं, यह खाने में भी उतनी ही अच्छी लगती हैं। तो हमारी jalebi बनकर तैयार हो चुकी हैं। इनको हम चाशनी में ही रहने देंगे, जिससे यह चाशनी को बहुत ही अच्छे से सोख लेंगी। तो चाशनी इनके अंदर बहुत अच्छे से जा चुकी है। तो मैं आप लोगों को एक jalebi दिखा देती हूँ। देखिए jalebi बहुत ही अच्छे से फूल चुकी हैं, बहुत ही सॉफ्ट सी रसीली सी हमारी jalebi बनकर तैयार हो चुकी हैं। देखिए कितनी आसानी से ये टूट रही हैं। मैं आप लोगों को हाथ से भी दिखा देती हूँ। देखिए बहुत ही हल्की और बहुत ही जूसी सी हमारी jalebi बनकर तैयार हो चुकी हैं। बहुत ही कम खर्चे में। recipe अच्छी लगे तो लाइक करें। Thank you.